नमस्कार। आज हम मध्यकालीन काव्य कुंज की अध्ययन के अंतर्गत रीतिकालीन कवि ghananand के बारे में चर्चा करेंगे और इसमें हम ghananand के पदों में से जो तेरह पद है शुरुआती, उनकी व्याख्या करेंगे। लेकिन ghananand के काव्य के बारे में जानने से पहले उनके निजी जीवन के बारे में जानना बहुत जरूरी है ताकि उनके काव्य को ठीक से समझा जा सके। तो ऐसा माना जाता कि जो दिल्ली के मुगल बादशाह थे मोहम्मद शाह रंगीला, इनके दरबार में जो ghananand जी वो मीर मुंशी हुआ करते थे। और एक बार वहां जो रंगीला जी की जो दरबार था उसमें एक नृत्यांगना भी थी और वो नृत्यांगना बहुत ही सुंदर थी और उसका नाम था सुजान। और जो ghananand जी थे उस पर आसक्त हो गए और मन ही मन प्रेम करने लगे। राजा को इस चीज का भान नहीं था। और एक दिन किसी दूसरे मुंशी ने राजा को कहा, यानी मोहम्मद शाह रंगीला को कहा कि ghananand जी बहुत अच्छा गाते हैं, इनसे गाना गवाया जाए। तो ghananand जी राजा के कहने के बावजूद वो गाने से टाल मटोल करते रहे। लेकिन जैसे ही जो सुजान उनकी प्रेमिका थी उन्होंने उनको गाने के लिए कहा तो वो मान गए और खूब अच्छी तरह आत्मविभोर होकर उन्होंने गाया। बस इसी बात से जो राजा है उनके मन में खटक गए और उन्होंने अपने दरबार से इनको निकाल दिया। लेकिन जब उनको निकाल दिया दरबार से तो अपनी प्रेमिका सुजान को उन्होंने अपने साथ चलने के लिए कहा, लेकिन इनकी प्रेमिका ने इनका साथ देने से मना कर दिया। और वहीं से जो इनके जीवन में परिवर्तन आया और वे विरक्त होकर, जो प्रेम से विरक्त होकर वे वृंदावन चले गए और वहां पर इन्होंने निम्बार्क संप्रदाय की दीक्षा ले ली। लेकिन राधा कृष्ण के प्रेम के जो एक भक्ति मार्ग को अपनाते हुए, लेकिन वो सुजान को भूल नहीं पाए और उनके हर पद के अंदर सुजान का एक जिक्र आता है। तो ये सुजान उनकी एक प्रेमिका थी। और आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। और एक निवेदन इससे पहले कि अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें।
पहला पद है, झलकी अति सुंदर आंगन आनन गौर, छके दृग राजत कानन छवै। यहाँ पर जो ghananand जी हैं वो अपनी जो प्रेमिका है उसका सौंदर्य का वर्णन करते हैं। वो कहते हैं कि झलके अति सुंदर आन, आनन गौर, कि उनका जो सुंदर शरीर है, सुंदर उनके जो चेहरा है वो बहुत ही ज्यादा उस चमकता है, झलके अति सुंदर, मतलब उन सुंदरता झलकती है उनके चेहरे से। छके दृग राजत कानन छवे, और उनके जो आंखें हैं वो कानों तक छूते हैं, कानों को छूते हैं, यानी इतने बड़े बड़े नैन नैन हैं कि उनकी आंखें इतनी बड़ी बड़ी हैं कि वे उनके कानों तक आती हैं, यानी कानों को छूती हैं। हंसी बोलनी में छवि फूलन की वर्षा, और वो जब हंस कर बोलती है तो ऐसा लगता है कि फूलों की वर्षा हो रही है, उर ऊपर जाती है हवे और फूलों की वर्षा उसकी छाती के ऊपर से जा रही है। यानी जब उसकी प्रेमिका जो हंसकर बोलती है तो ऐसा लगता है कि वो फूलों की वर्षा हो रही है और वो फूल उसकी छाती से झड़ रहे हैं। लट लोल कपोल कलोल करें, और उसके जो बाल हैं, ये बालों की जो लटाएं हैं वो कपोल करती हैं, यानी वो उसके चेहरे पर, चेहरे के साथ इठलाती हैं, कलोल करती हैं। कल कंठ बनी जलवाजली द्वय, और उसकी जो गर्दन है वो ऐसा लगता है जैसे कि कमल की आ, कमल के फूलों की मालाएं हों। अंग अंग तरंग उठे द्वितीय की, द्वितीय मतलब चमक है कि यहाँ पर उसके अंग अंग से एक प्रकार की सुंदरता की चमक आती है। परिहे मनोरूप अब धरे और ऐसा लगता है जैसे वो सुंदरता उससे अभी टपक पड़ेगी, चूने लगेगी। तो आइए दूसरा शुरू करते हैं। हीन भय जल मीन अधीन, कहा कुछ मोह अकलानी समाने। नीर स्नेही को लाए कलंक, निराश व कायर त्यागत प्राण। तो यहाँ पर जैसे विरह है, विरह के बारे में बताया गया कि जिस प्रकार से अपना और मछली की जो प्रेम है उसकी इसमें तुलना की गई है। वो कहते हैं कि जिस प्रकार से हीन भय जल मीन, यानी जल के बिना जो है मछली वो बहुत हीन हो जाती है, वो बड़ी व्याकुल हो जाती है। कुछ मोह अकलानी समाने, और वो व्याकुल जैसे उसको मतलब जल से बाहर निकाल दिया जाए तो बहुत व्याकुल हो जाती है।
नीर स्नेही को लाए कलंक, निराश हवे कर त्यागर त्यागत प्राणे। और जो नीर स्नेही यानी यहाँ पर पानी को प्रेमी बोला गया है कि वो पानी नामक के जो पानी जो प्रेमी है उसको कलंक लगा देती है, क्योंकि वो निराश होकर कायरतापूर्ण त्यागत प्राणे, प्राणों का त्याग कर देती है। यानी मछली को अगर बाहर निकाल दो वो थोड़ी देर के अंदर ही मर जाएगी, मतलब कुछ भी थोड़ा सा भी वो इंतजार नहीं कर पाती। आगे लिखते हैं कि प्रीति की रीति सो क्यों समझे, जड़मीत के पानी प्रय को प्राणे। और वो जो मछली है वो प्रीति यानी प्रेम की रीत को नहीं समझ सकती, क्योंकि इसके कारण मीत के पानी परे को प्रमाणे, और जो पानी है उसी को अपने प्रेम का प्रमाण देना पड़ता है। या मन को जो दशा ghananand, जीव के जीवनी जानत ही जाने। और ghananand जी कहते हैं कि मेरे मन की क्या दशा है, इसको तो सिर्फ जीवन को दान देने वाली जान ही जान सकती है, यानी उसकी जो प्रेमिका है वही जान सकती है। जान यहाँ पर सुजान को बोला गया है कि मुझे मेरी जो ghananand की जो दशा है उसको तो सिर्फ सुजान ही जान सकती है। आगे बढ़ते हैं, मीत सुजान अनीत करो, जिन हाहा ने हुजिए मोही अमोही। यहाँ पर कहते हैं कि मे मीत सुजान अनीत करो, यानी हे मीत यानी प्रेमी सुजान, अनीत क्यों करते हो, यानी अन्याय क्यों करते हो। हाहा न हुजिए मोही अमोही, और मेरे मन को मोह कर, यानी जब मैं प्रेमी बन चुका हूं, यानी मेरा मन चुरा जा चुका है, तो अब मेरे मन को चुरा कर आप मेरे साथ ही अन्याय क्यों कर रहे हो। दीठी तो कोई कहु नहीं ठोर, फिर दरग रावरे रूप के दोही। दीठी मतलब दृष्टि है यह, कि जो दृष्टि है मेरी आंखों को, मेरी दृष्टि को कोई और ठिकाना नहीं है, कहूं नहीं ठोर, कोई ठिकाना नहीं है। फिर दृग रावरे रूप के दोही, और ये रावरे यानी आपके, ये आपके रूप को ही देखते हैं सिर्फ, और किसी रूप को नहीं देखते, इनको कोई और भी ठिकाना नहीं है, यानी मेरी नजर किसी और पर नहीं टिकती। एक विश्वास की टेक गहे लगी, आस रहे बस प्राण बटोही। और मेरी जो सांसें हैं वो सिर्फ इसके एक विश्वास की टेक में लगी हुई हैं, यानी आपके आने के इंतजार में ही वो मेरी जो सांसें हैं अभी तक अटकी हुई हैं, वो निकली नहीं है।
हो ghananand जीवन मूल दई, कित प्यासिन मारत मोही। और वो कहते हैं कि ghananand जी कहते हैं कि अभी तक तुम तो आनंद के जन के जाता हो, फिर भी मुझे प्यासा क्यों तड़पा रहे हो? हे ghananand, तुम तो आ, जीवन देने वाले हो, कित प्यासिन मारत मोही, और मुझे क्यों प्यासा मार रहे हो? यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि तुम्हारा जो एक एक नजर है वो मुझे प्राण देने वाली है, यानी और अगर मतलब आपके विछोह के अंदर, आपकी जुदाई के अंदर मैं मर रहा हूं, वो इस प्रकार का भाव यहाँ पर कहना चाह रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। क्यों हंसी हेरा हीरा रू क्यों हित के चित चावड़ाई। वो कहते कि क्यों हंस कर मेरा हीरा हर लिया, यानी मेरा दिल आपने हंस कर चुरा लिया है। हित के चित चाह बढ़ाई, और मेरे मन में जो प्रेम है वो आपने बढ़ा दिया है। वो अपने प्रेमी को कह रहे हैं कि सुजान को कह रहे हैं, क्यों आपने हंस कर मेरा दिल चुरा लिया है और मेरे हित में, मतलब मेरे जो मन में प्रेम की चाहत को बढ़ा दिया है। काहे को बाल सुधारण बैनिन चैनन मैनन सैन चढ़ाई। और कहते हैं कि आपके जो सुधा सने बैनन, मतलब आपके जो सुधा से सने हुए जो अपने आ, बोल थे, यानी आपकी जो मीठी मीठी बातें थी, उन्होंने जो मेरे मन को कामदेव की सीढ़ी चढ़ा दिया है। मैंने सैन यानी कामदेव की सीढ़ी से चढ़ा दिया है। सो सुधि मोय हियम ghananand सालती क्यों ही कढ़े न कढ़ाई। और वो कहते हैं कि सुधि, आपकी जो सुधि है, आपकी जो याद है, वो ऐसी है मुझे अंदर ही अंदर सालती है, यानी दुख देती है, और मेरे मन से कढ़ाई न कढ़े न कढ़ाई, और वो बिल्कुल भी निकलती नहीं है। यानी मैं आपको अगर बुलाना भी चाहूं लेकिन आपकी याद मुझे दुख तो देती है, लेकिन मैं उससे पीछा नहीं छुड़ा सकता। मीत सुजान अनीत की पार्टी यह पे जानिए कौन पढ़ाई। और वो कहते हैं कि हे मीत, हे मित्र सुजान, इस प्रकार की अनीति यानी अन्याय का पाठ आपको किसने पढ़ाया है, जाने कौन पढ़ाई, यानी कौन पता नहीं किसने आपको ऐसा पाठ पढ़ा दिया है कि वो आप मेरे साथ इस प्रकार का अन्याय कर रहे हो। तो आगे बढ़ते हैं। तब तो छवि पीवत जीवत है, अब सोचन लोचन जात जरे।
हित पोष के तोष प्राण पले, विलाल महादुख दोष भरे। कि यहाँ पर कहते हैं, तब तो छवि पीवत जीवत है। कि मेरी जो आँखें थी, हैं, वो कभी आपकी जो छवि, आपकी सुंदरता को पीने से ज़िंदा रहती थी। यानी मेरी आँखों के सामने आपका सुंदर चेहरा रहता था, तभी मैं ज़िंदा रहता था, मेरी आँखें उनका पान करती थी आपकी सुंदरता का। अब सोचन लोचन जात जरे, लेकिन अभी वो आँखें हैं, वो चिंता में जल रही हैं। सोचन में, सोच यानी चिंता में जात जरे जल रही हैं। हित पोष के तोष सुप्राण पले, बिल्लात महादुख दोष भरे। और ये जो जो प्रेम का पोषण करने से जो हमारे जो प्राण थे, यानी जो मेरे प्राण थे, उनको मतलब प्रेम का पोषण मिला था, वो अभी दुख से व्याकुल हो रहे हैं। यानी मेरा जो दिल था, जिसको कभी प्रेम मिला था, वो अभी आ, मतलब दुख के कारण महादुख बोला उसने, विरह का जो महादुख है उसके कारण व्याकुल हो गया है। घन आनंद मीत सुजान बिना सब ही सुख साज समाज टरे। और ghananand जी कहते हैं कि जो मीत मित्र सुजान के बिना सारे के सारे जो जो सुख थे, सुख के जो साधन थे, वो चले गए हैं, वो दूर हो गए हैं। तब हार पहाड़ से लागत है, अब आने के बीच पहाड़ परे। और ghananand जी कहते हैं कि कभी सुजान और मेरे बीच में जो सुजान के गले में जो हार होता था, वो हमारे बीच में पहाड़ जैसा लगता था, यानी हम ठीक से मिल नहीं पाते थे, वो छोटी सी बाधा भी हमें पहाड़ जैसी लगती थी। अब आने के बीच पहाड़ पड़े, लेकिन अभी तो एक सचमुच का एक विरह का जो पहाड़ है, जुदाई का पहाड़ है, वो हमारे बीच में आकर पड़ गया है। आगे बढ़ते हैं। पहले अपनाए सुजान सनेसो क्यों फिरी तही के तोरिए जू। निर्धार आधार है झार झझार झार मजार दई गही बहाने बोरिए जो। वो कहते हैं कि जो हे सुजान, तुमने पहले तो मुझे स्नेह से अपना लिया, प्रेम से अपना लिया, और अभी उस प्रेम को आप तोड़ रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं? निराधार आधार है झार मंजारन दे, और जिसका कोई आधार नहीं है, यानी जो नदी के वेग में बहता जा रहा है और उसको अगर बचा लिया, उसको तो बचाना चाहिए, लेकिन आप गही बहाने बोरिए जो, लेकिन आप तो उसकी बाजू को पकड़ के उसको डुबो रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो?
गही बाहर न बोरिए, बोरिए मतलब डुबाना, कि आप उसकी बाह पकड़ के, मतलब कि बाह पकड़ के तो किसी की हाथ पकड़ के नदी से बाहर निकालना चाहिए, मझधार से बाहर निकालना चाहिए, लेकिन तुम तो हाथ पकड़कर उसको डुबो रहे हो। घन आनंद अपने चातक को गुण बांध के मोहिन छोड़िए जो। और ghananand जी कहते हैं कि मैं तो तुम्हारा चातक हूँ, चातक प्रेमी कहते हैं, मैं तुम्हारा चातक हूँ और मुझे अपने गुणों से बांध के रखो और मुझे मत छोड़ो। रस प्याए के जाए बढ़ाए के प्यास, विश्वास में यो के विष दोरे जो। और वो कहते हैं कि कभी तुमने जो अपने जो प्रेम को रस को पिलाकर मेरी प्यास को बढ़ाया था, रस प्याए के जाए बढ़ाए के प्यास, यानी तुमने अपने प्रेम के रस को पिलाकर मेरी प्यास को बढ़ाया था और आप अभी उस विश्वास में जो विश्वासघात कर रहे हो, विष, विष मतलब जहर, उसको उस, उसके उस विश्वास के अंदर जहर भर रहे हो। आगे बढ़ते हैं। रावरे रूप की रीति अनूप, नयो नयो लागत जो जो निहारे। रावरे मतलब आपके, रूप की रीति अनूप मतलब आपकी जो सुंदरता है वो इतनी अनूप है, अनोखी है। नया नया लागत जो जो निहारे, यानी जैसे जैसे मैं देखता हूँ वैसे वैसे उसके अंदर, आपकी सुंदरता के अंदर नयापन लगता है। निहारे मतलब निहारता हूँ, देखता हूँ। तो इन आखिन बानी अनोखी, अघानी अघु नहीं आग आनी तिहारी है। और वो कहते हैं कि इन आंखों की जो बान है यानी आदत है वो अनोखी हो गई है। वो अपनी आंखों, ghananand जी अपनी आंखों कह रहे हैं कि मेरी जो ये आंखें हैं इनकी जो आदत है वो अनोखी हो गई है। अघानी कहूं नहीं आनी तिहारी है, और इनको आपको देखकर कोई भी अच्छा नहीं लगता, यानी किसी और की तरफ ये देखती नहीं है और आपको देखने से ये थकती नहीं, ऐसी अनोखी बानी इनको होगी, ऐसी आदत हो गई है। एक ही जीव हतो सो वारियो, सुजान संकोच ओ सोच सहारियो। और वो कहते हैं कि ghananand मेरा तो एक ही जीवन था, एक ही जीव हो तो हो तो मतलब एक ही जीवन था, सुतो वारियो, और वो आपके ऊपर वार दिया है, कुर्बान कर दिया है। हे सुजान, संकोच और सोच मेरे, मेरा जो संकोच है और जो मेरी सोच है उसको सहारा दीजिए, यानी मेरे जो दुख हैं उनको अभी सहारा देना आपका काम है, क्योंकि मैंने तो जीवन आपके ऊपर वार दिया है। रोके रहे न देहे ghananand, बावरी रीझे के हाथ न हारिए। और वो कहते हैं कि अपनी इस रीझ को हम दबा नहीं पाते, रोके रहे न दहे, यानी हम अपनी रीझ को न रोक सकते और मेरे रोकने से भी ये रीझ नहीं रुकती, तुम्हारी याद रह रहकर मुझे जलाती है, यानी तुम मुझे बार बार याद आते हो। मैं इसके हित के हाथों हार रहा हूं, यानी मेरी बस नहीं है।
आगे बढ़ते हैं। अंतर उदेग दा आखिन प्रवाह आंसू, देखी अटपटी चाह भी जनी दहनी है। वो कहती है कि अंतर उदेगदा यानी अंतर यानी दिल, उदेग मतलब जो उद्वेग की आ, मेरे जो दिल है वो जल जो जल रहा है उसके अंदर जो आग जल रही है, आंखिन प्रवाह आंसू, उसके कारण आंखों से आंसुओं का प्रवाह जारी है। यानी दिल के अंदर जो एक चोट है, दर्द है, विरह का के कारण का दुख है, उसके कारण मेरी आंखों से आंसू बह रहे हैं। देखी अटपटी चाह भी जनी दहिन है। और इन आंखों की एक ऐसी अजीब चीज देखी है मैंने कि ये आंसुओं से भीगी होने के बाद भी वो जल रही है, यानी आंखों में पानी है लेकिन फिर भी आंखों में जलन है, यानी आंसुओं से वो जलन कम नहीं हो रही बल्कि बढ़ रही है। खोए खोए आप ही में चेकन लहनी है, और वो ये अपने आप में खोई खोई रहती हैं और आप में चेटक लहनी है, चेटक मतलब जादू, और ऐसा लगता है जैसे किसी ने इनके ऊपर जादू करवा दिया है। जान प्यारे प्राण प्राणी बसत पे आनंद धन, वीर विषम दशा मूक लो कहनी है। और वो कहते हैं कि जान प्यारे प्राण निस्बत आनंद धन, विरह विषम दशा मूक लो कहनी है, कि मेरा जो जिसमें प्राण बसते थे एक ऐसे आनंद धन में जिसमें मेरे प्राण बसते थे और उसके कारण जो विरह हुआ है उसकी जो कहानी है मैं सबके सामने नहीं बता सकती। और वो ऐसा ही है जैसे गूंगे का गुड़ होता है, यानी वो महसूस तो कर सकता है लेकिन कह नहीं सकता। इसलिए मैं भी अपनी जो बात है, विरह की जो दशा है, वो मूक यानी गूंगे की तरह है और वो ज्यादा मैं किसी को बता नहीं सकता। आगे है, जीवन मरण जीवन मीच बिना बंधे आए, हाय कोनी विधि रेची नहीं की रहनी है। और वो कहते हैं आगे कि विधि ने भी जाने प्रेमी का जीवन कैसा बनाया है। जीवन मरण मेच कोन्या हाय कौन विधि रची नहीं, नहीं यानी प्रेमी, यानी विधि ने, प्रकृति ने, भगवान ने प्रेमी का जीवन भी पता नहीं कैसा बनाया है, उसका जो है जीवन है, जीवन और मरण के बीच में ही रहता है। आगे बढ़ते हैं। नेह निधान सुजान समीप तो सींचती ही राशि राई, सोई किधो अब और भई दई हेरती ही मति जात हिराई। वो कहते हैं कि ने निधान सुजान समीप तो, यानी ने दिन निधान यानी जो तुम मेरे प्रेम का आधार थे, हे सुजान तुम मेरे प्रेम का आधार थे और तुम्हारी जो जो चांदनी थी वो मेरे हृदय को शीतलता प्रदान करती थी। सींचती हीरा, हीरा मतलब दिल, हृदय, सीराई मतलब शीतलता प्रदान करती थी। यानी तुम्हारी जो सुंदरता रूपी जो चांदनी थी वो जब मेरे समीप रहती थी तो ऐसा लगता था कि मेरे जो हृदय को शीतलता प्रदान हो गई है, यानी मेरे हृदय में शीतलता आ जाती थी। सोई किंदो अब और भई दई हरित के मती जात हिराई। और वो कहते हैं कि अभी जो अभी ऐसा क्या हो गया है कि वो जो शीतलता है वो अभी मुझे दुख फहना दुख देती है, यानी जो पहले सुख देती थी लेकिन सोई की दो अभी भाई, और वो सारी की सारी जो अभी है ना वो दुख देती है। शीतलता की ये जो चांदनी है, चांदनी पहले शीतलता देती थी, वही चांदनी क्योंकि विरह हो गया अभी, और विरह होने के बाद वो चांदनी अभी मुझे दुख देती है, यानी मुझे जलाती है, दुख देती है। है विपरीत महागणानंद अंबर ते धर को जर झर आई। और ghananand जी कहते हैं ये कितना विपरीत है, कितना उलट पुलट है कि अंबर से जो है वो आग झर रही है, झराई, धर को झराई, यानी अंबर से तो वो आनी चाहिए, जो चांदनी आनी चाहिए ये, लेकिन कहती हैं कि जो चांदनी है वो मुझे अभी आग की तरह लगती है, जैसे अंबर से आग झर रही हो। जारत अंग अनंग की अचनी जौन नहीं सुन नहीं अगलाई। और ये जो है मेरे जो अंग अंग को जला रही है आंच, इसकी जो चांदनी की जो आंच है मेरे अंग अंग को जला रही है, और ये चांदनी नहीं है, जौन यानी चांदनी नहीं है, ये एक अलग प्रकार की आग है जिसको विरह की आग यहाँ पर ghananand जी द्वारा कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। नैनन में लागे जाए जागे सुख करेजे बीच। कहते हैं कि नैनन में लागे जाए जागे सुख करेजे बीच, कि जो जो नैनों के जो बाण हैं वो नैनों से लगते हैं, यानी नैनों से जो बाण चलते हैं, यानी आंखें जब मिलती हैं तो उनके नैनों के अंदर जो बाण चलते हैं, आंखों के बाण, जागे सुख करे जो बीच, लेकिन वो लगते कलेजे के बीच में, यानी दिल पे घाव होता है, मतलब आंखें जो आपस में बातें करती हैं उसके कारण क्या होता है, वो सीधे कलेजे पर वार करती हैं।
या बस हवै जीव धीर होत लोट पोट है। और ऐसा करने से जो बड़े धीरज वाले लोग होते हैं वो भी लोटपोट हो जाते हैं, यानी किसी का अपने पर बस नहीं रहता। रोम रोम पूरी पीर व्याकुल शरीर मह, और इसके कारण रोम रोम के अंदर, हमारी रोम रोम के अंदर पीड़ा आ जाती है, पीड़ हो जाती है और हमारा जो शरीर है वो व्याकुल हो जाता है। घूमे मति गति आसे प्यास की न टोट है, और जो हमारी बुद्धि है, मति, वो घूम जाती है, यानी हमारी जो बुद्धि है हमारे नियंत्रण में नहीं रहती और ये जो प्यास है वो बढ़ती रहती है, वो प्यास कभी बुझती नहीं, यानी प्रेम की जो प्यास है, प्रेमी को पाने की जो प्यास है वो बढ़ती ही चली जाती है। चलत सी जीवन सुजाग दृग हाथन ते, प्यारी अनियारी रुचि रखवारी ओट है। तो कहते हैं कि जो सुजान के हाथों से जो तिरछी नजरों के तीर चलते हैं, चलत से जीवन, यानी जो सुजान के हाथों से तिरछी नजरों से जो तीर चलते हैं वो जब सुजान चलाती है तो अपने जो सुंदरता है उसकी ओट ले लेती है। प्यारी अनियारी रुचि रखवारी ओट है, यानी वो अपनी तिरछी नजरों की और अपनी सुंदरता की ओट से ghananand पर अपने नेत्रों के बाण चलाती है। जब जब आवे तब तब अति मन भाव, आहा कहाँ विषम कटाक्ष सर चोट है। और वो कहते हैं कि जब जब ये कटाक्ष आते हैं, यानी नैनों के जो कटाक्ष आते हैं, कैसी विषम स्थिति है कि जब जब ये नैनों के तीर चलते हैं तब तब मन को बहुत ही ज्यादा भाते हैं। यानी जब प्रेमिका उनकी तरफ देखती है तो उसको बहुत अच्छा लगता है, जबकि वो नैनों के तीर हैं। आगे बढ़ते हैं। कंत्र में और अंतर में सुलह क्यों नहीं सुख, राशि निरंतर, दंत रह गहे अंगुरित जो वियोग ते ही तजे पर तंत्र। वो कहते हैं कि कंत में और अंतर में, मेरा जो प्रेमी है, कंत यानी प्रेमी, वो मेरे अंतर में बसता है, मेरे दिल में बसता है। सुलह क्यों नहीं सुख राशि निरंतर, लेकिन फिर भी वो मुझे निरंतर सुख क्यों नहीं दे पाता। यानी वो कहता है कि आपकी जो याद मेरे दिल में है वो मुझे सुख क्यों नहीं दे पाती। दंत रह गए अंगरुत, और जो वियोग कहते हैं तचे परतंत्र, और जिस प्रकार से मैं यो वियोग को सह रहा हूँ, जुदाई को सह रहा हूँ, और उसके उससे ऐसा लगता है कि लोग दांतों तले उंगली दबाकर मुझे देखते हैं, मतलब आश्चर्य करते हैं कि मैं इस प्रकार से प्रेम के वियोग में कैसे जी रहा हूँ। जो दुख देखती हो ghananand, रैन दिना मिन जान स्वतंत्र, और तुम जो है मेरे दुख को दिन रात मेरे कैसे कटते हैं, अगर वो तुम देख लो, जो दुख देखती हो ghananand, रैन दिना बिन जान सुनंद, जान यानी वही उसकी जो प्रेमिका है उसके बिना मेरे दिन रात किस प्रकार से कटते हैं, अगर वे तुम देख लो। जाने वे दिन रात बखाने न जाए, पर दिन रात को अंतर, यानी वो वो सिर्फ महसूस किया जा सकता है लेकिन वो बखान नहीं किया जा सकता। और अगर मैं उसके बारे में अपनी पीड़ा के बारे में बताना लगूंगा तो दिन रात का अंतर आ जाएगा, यानी पीड़ा कुछ और है और मैं कुछ और बता पाऊंगा, यानी पूरी तरह से मैं अपनी पीड़ा नहीं बता पाऊंगा। आगे बढ़ते हैं। चंदा चकोर की चाह करे, ghananand स्वाति पपीता को धावे, पपीहा को धावे, त्यों त्रस रैनी के ऐन बसै रवि, मीन पदीन द्वै सागर आवे, मोसो तुम्हें सुनो जान कृपा निधि, ने निबाहो यो छवि पावे, जो अपनी रुचि राची कुबेर सो, रंग ही निज अंक बसावे। वो कहते हैं कि ऐसा अगर हो जाए कि चंदा चकोर की चाह करने लगे, जबकि चकोर चांद को देखता है, लेकिन यहाँ पर विपरीत बोला गया है कि अगर चंदा चकोर की चाह करे, यानी चकोर के प्रेम करने लग जाए, ghananand स्वाति पपीहा को धावे, जो स्वाति पपीहा है वो जो बादल हैं वो स्वाति पपीहे को ध्याने लग जाए, यानी उसकी तरफ दौड़ने लग जाए। त्यों श्रेणी के एन बसे रवि, और एक जो छोटा सा कण है उसके ऊपर अगर जो जो रवि है यानी सूर्य है वो उसकी तरफ आने लग जाए, अपना सर्वस्व उस पर निछावर कर दे। मीन पे द्वीन द्वे सागर आवे, और जो मीन है यानी मछली है उसके ऊपर उसके सामने दीनता के साथ समुद्र आ जाए, यानी उसके पास दीनता के साथ समुद्र आ जाए। मोसो तुम्हें सो जान कृपना दी और नेह निभाहियो यो छवि पावे, कि अगर हे कृपा निधि अपनी प्रेमी को कहता है कि अगर तुम मेरे साथ नेह निभाती हो यानी मुझसे प्रेम करती हो तो ऐसा लगेगा जैसा ये सभी हो रहा है, जैसे ऊपर बताया गया है। जो अपनी रुचि राचि कुबेर सो रंग ही निज अंक बसावे, यानी ऐसा लगेगा अगर तुम मुझसे प्रेम करोगी तो जैसे कुबेर है वो किसी रंक या रंक यानी एक भिखारी को अपने गोद में बसा लेता है, तो इसी प्रकार की शोभा बनेगी।
आखिरी है, जो बुद्धि सो रघुचाई रचे को, शारदा को कवि कविता सिखावे, मूर्तिवंत महालक्ष्मी उर पोत हरा, रुचि लेह पहरावे, राग वधु चित चोरन के हित, सोदी सुधार के ताने गावे, त्यों ही सुजानतीय ghananand मोजिए बुराई रीति रिजावे। तो यहाँ पर जो ghananand जी कहते हैं, जो बुद्धि सो रघुराई रचे को, अगर कोई अपनी जो चतुराई भरी बातों, बातें करके करता है तो ऐसा लगता है कि वो शारदा यानी सरस्वती को कविताएं सिखा रहा है। और मूर्तिवंत महालक्ष्मी और यानी महालक्ष्मी की जो मूर्ति को पोत हरा रुचि ले पर आवे, अगर कोई हरे कांच की जो मनकों की जो माला पहनाने का अपने हाथों से कोशिश करता है। राग वधु चित चोरण के हित, यानी जो राग वधु है वो चित्त को चोरने मतलब दिल को चुराने वालों के हित के लिए अगर अपने राग में सुधार करके तान गाने लगे, त्यों ही सुजान तिय घना आनंद मोजिए बुराई रीति रिझावे। तो उसकी कहते हैं कि इस प्रकार से प्रिया तुम सुजान को रिझाकर अपने वश में करना भी मूर्खता है। यानी सुजान को हम अपने अपने वश में नहीं कर सकते। कवि कहना चाहता है कि वह तो अनजान है, लेकिन प्रिया तो ज्ञानवान है, सुजान तो ज्ञानवान है, और उसे रिझाने के लिए तो उसे भी ज्ञानवान होना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये इसका जो पहला भाग था, तेरह इसके अंदर पद थे, उनकी हमने व्याख्या की, और इससे नेक्स्ट जो तेरह है उसको पार्ट टू में हम व्याख्या करेंगे। अगर ये आपको समझ में आया, अच्छा लगा तो इसको कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।